कल को जब आप डॉक्टर बनोगे, आप अपने पेशेंट को भेजोगे ना कि भैया जा खून की जांच करवा करके आओ और मुझे आकर के रिपोर्ट दिखाना। अब वो प्राणी अगर जाता है खून की जांच वगैरह करवाता है और रिपोर्ट ला करके आपको नहीं दिखाता, इनफैक्ट खुद भी नहीं देखता रिपोर्ट, फेंक फेंक के इधर कहीं चला जाता है कि हाँ भैया मैंने तो खून का टेस्ट करा लिया। तो क्या आप कभी उस प्राणी को ट्रीट कर पाओगे? नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता ही नहीं चला क्या हुआ, कैसा एनालिसिस था, कुछ भी रिपोर्ट आपको नहीं पता। आपको उसका ट्रीटमेंट भी देने का तरीका नहीं पता चलेगा क्योंकि वो तो आपके पास आया ही नहीं, टेस्ट देकर के वो तो चला गया भैया कि हाँ मैंने टेस्ट दे दिया, बात खत्म। यही सबसे बड़ी दिक्कत है। यहां पर 99% लोग बेटा टेस्ट एनालिसिस के इंपॉर्टेंट जानते हैं, लेकिन 90% लोग टेस्ट एनालिसिस करवाते ही नहीं। क्यों नहीं करवाते? क्योंकि उन्हें लगता है हाँ ठीक है हो जाएगा। पर बेटा it's a very very important thing. अगर आपने टेस्ट एनालिसिस नहीं करवाया तो वो टेस्ट कोई काम का नहीं है, जस्ट लाइक ब्लड टेस्ट या किसी भी और तरह का टेस्ट। समझ गए बेटा? अब आप डॉक्टर बनने वाले हैं, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आपको नहीं समझा सकता मैं कि test is very very important. ठीक है, अब यहां पर आज के सेशन में हम क्या देखने वाले हैं कि टेस्ट कैसे किया जाए, एनालाइज कैसे किया जाए और उस एनालिसिस से हम फायदा कैसे निकाल सकते हैं, क्यों इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक शीट भी देने वाला हूं जिस शीट के अंदर आप लोगों को बहुत अच्छे से दिख जाएगा कि भैया हाँ इसके अंदर हम काफी तेजी से टेस्ट का एनालिसिस कर पाएंगे। क्लियर है? टेस्ट एनालिसिस करने के बाद जब आखिरी में आप अगला टेस्ट देने जाएं या फिर कंटिन्यूस पांच छह टेस्ट के एनालिसिस कर लें तो आपको अपने आप के अंदर इंप्रूवमेंट दिखने लगेगा। एक एनालिसिस, दो एनालिसिस, तीन एनालिसिस से नहीं होगा, आपको कंटिन्यूसली बहुत सारे एनालिसिस करने होंगे तभी इंप्रूवमेंट आपको दिखेगा। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं बेटा, कैसे होगा टेस्ट का एनालिसिस, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। तो टेस्ट एनालिसिस का बेटा सबसे इंपॉर्टेंट काम तो अपने आप को इंप्रूव करना, अपना जो टारगेट मार्क्स है उसको अचीव करना। जो नॉलेज के अंदर गैप्स रह जाते हैं, कुछ ऐसे गैप्स रह जाते हैं कि यहाँ पढ़ते समय हमने सोचा था हाँ ये सब तो हमें पता है, हमें बहुत अच्छे से याद है, लेकिन जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तब हमें पता चलता है अच्छा इसका तो थोड़ा और डीप नॉलेज मुझे होना चाहिए, तभी मैं आंसर दे पाऊंगा। वो नॉलेज गैप को आइडेंटिफाई करना और उस टॉपिक की वो नॉलेज गैप को, उस डेप्थ को समझना। टेस्ट देते समय हम सभी को पता चलता है अच्छा हाँ ये वाली चीज हमें पढ़नी है, लेकिन अगर हम टेस्ट के बाद उस चीज को ना लिखें ना पढ़ें तो वो वहीं दबी रह जाती है, हमारे कोई काम नहीं आती। ठीक है, तो अब वही चीज को आइडेंटिफाई करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले तो भैया हम पूरा की पूरा ओवरऑल परफॉर्मेंस जो हमारा है उसको इवेल्युएट करेंगे। ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसे इवेल्युएट करेंगे? सबसे पहले तो हम करेंगे भैया कि जो हमारा पूरा स्कोर है वो कितना आ रहा है, हमारी एक्यूरेसी कितनी आ रही है। जैसे हमें 40 क्वेश्चन, चलो 50 में से लेट सपोज हमें 30 क्वेश्चन आते हैं, तो 30 जो आते हैं उसमें से हम कितने सही कर रहे हैं। 30 में से अगर आते वाले में से 30 के 30 आपने सही कर दिए तो वेरी गुड यार, आपका बहुत बढ़िया 100% एक्यूरेसी है। लेकिन अगर आपको 30 आते हैं और उसमें से आने वाले क्वेश्चंस में से आप 25 या 20 कर रहे हो तो आपको अपना एक्यूरेसी समझना पड़ेगी, क्यों आता हुआ क्वेश्चन गलत हो रहा है, ये रीजन आप लोगों को लिखना होगा। ठीक है, इससे आपको पता चलेगा कहां गलती हो रही है, आने वाले क्वेश्चन में कहां गलती हो रही है। तो इस चीज से आपकी दो तरह की चीजें इंप्रूव होगी। क्या? एक तो आपका टेस्ट देने का तरीका इंप्रूव होगा, दूसरी बात आपका जो इंप्रूव होगा वो होगा आपका पढ़ने का तरीका। क्योंकि जब आप पढ़ेंगे तभी आपको रियलाइज होगा अच्छा यहां पे मेरी इस तरह के क्वेश्चन में गलती होती है तो इसे मैं ध्यान से पढ़ता हूं। गेटिंग it? ये आप करेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से रियलाइज होगा। इसके बाद आपको जो आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट है, जो आपका वीक पार्ट है, वो आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा। एक में नहीं चलेगा, मल्टीपल आपको एनालिसिस करने होंगे। इसके बाद क्या होगा, कैटेगराइज, आपको अपनी मिस्टेक को कैटेगराइज करना होगा। पहला वाला समझ गए, ओवरऑल परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन होगा।
आपकी जो मिस्टेक्स हैं उसकी कैटेगरीज बन जाएगी, कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक कर रहा हूं मैं, यहां पर सिली मिस्टेक कर रहा हूं या तुक्का मार रहा हूं। सीधी सीधी बात है, आपको आइडेंटिफाई करना है सिली मिस्टेक हो रही है, कैलकुलेशन किया इस तरह किया, मैंने सोचा ये तो वो है, वो तो वो है, कंफ्यूजन वाली, या फिर कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक है कि मैं सोच ही रहा था ये तो ये निकला, ठीक है, नहीं आता वो तुक्का वाला। क्लियर है? क्लियर है सभी एकदम सुपर सॉर्टेड। इसके बाद देखिए बेटा, अब आप क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन को ट्रैक भी कर सकते हैं। कैसे ट्रैक करेंगे आप? अलग अलग क्वेश्चंस जो आपके आ रहे हैं, जिन क्वेश्चंस में आपको दिक्कतें आ रही हैं, उन सभी क्वेश्चंस के आप क्या कर सकते हैं बेटा, इन सभी क्वेश्चंस के कॉमन क्वेश्चन टाइप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इन क्वेश्चंस में मुझे दिक्कत आ रही है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं भैया, स्पेसिफिक पैटर्न बना सकते हैं कि हाँ इस पैटर्न के क्वेश्चन मेरे से हो जाते हैं, इस पैटर्न के क्वेश्चन में अटक जाता हूं। जैसे मैंने कुछ क्वेश्चन आपको क्लासेस के अंदर सिखाए, कैसे क्वेश्चन कि भैया चार ऑप्शन है, अगर आप खुद सॉल्व कर लोगे, एक क्वेश्चन है जिसको आपने खुद सॉल्व करके आंसर निकाल लिया और फिर ऑप्शन से मैच करोगे तो इजी पड़ेगा, ऑप्शन में ही आंसर ढूँढने लगोगे तो मुश्किल हो जाएगा। क्लियर है? मतलब क्वेश्चन देखो, खुद सॉल्व करके आंसर निकाल लो और फिर उसे ऑप्शन से मैच करो तो इजी पड़ता है। अगर आप क्वेश्चन पढ़ के ऑप्शन में ही आंसर ढूँढने लग जाओगे ना तो ऑप्शन बनाते ही इतने कंफ्यूज होंगे कि बहुत खतरनाक हो जाता है। अब ये स्पेसिफिक आपको पता चल गया कि हाँ इस तरह में दिक्कत आ रही है, असर्शन रीजन में दिक्कत आ रही है, तो आप असर्शन रीजन को समझने का तरीका पहले से क्लासेस में प्रैक्टिस करोगे। क्लियर है? ये सब कब पता चलेगा? जब आप बेटा रेगुलर test analysis करोगे। एक बार में आपको दिक्कत पता चलेगी, आगे के टेस्ट में पता चलेगा कि आपकी दिक्कत खत्म हो रही है, क्या और एफर्ट इसके अंदर डालने की जरूरत है। इन सभी चीजों के ऊपर बेटा आपको काम करना होगा। क्लियर है? इसके बाद क्या करेंगे आप, मिस्ड क्वेश्चन, जो कौन कौन से क्वेश्चन आप छूट रहे हैं वो भी आपके पास रिकॉर्ड हो जाएगा कि इस तरह का क्वेश्चन मेरे से छूट रहा है। यस भाई, इसके अलावा देखिए अब ये सारी चीज को एनालिसिस कैसे करेंगे, तो ऐसी एक शीट है जो मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप पर दे दूँगा। टेलीग्राम ग्रुप कौन सा है मैं आपको बता दूँगा। यहां पर देखिए CJP analysis test analysis sheet, इसके अंदर आप टेस्ट, टेस्ट का जो भी डेट है, जिस डेट पे वो टेस्ट हुई है, आपने कितने नंबर जो भी हुआ था वो डाल सकते हैं। आखिरी में आप यहाँ पर टॉपिक डाल सकते हैं, किस किस टॉपिक की डेट है। यहाँ पर आप अपने मार्क्स लिख सकते हैं, कितने मार्क्स आपको मिले, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, वो सबके लिए जगह है। अब यहाँ पर देखिए, पहले आप क्वेश्चन नंबर वन से लेके पूरा की पूरा टू हंड्रेड तक जा सकते हैं, या फिर अलग अलग हर उसका टेस्ट आप बना सकते हैं, मतलब अलग अलग सबका फिफ्टी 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 क्वेश्चन का चारों सब्जेक्ट का बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, पहले आपको फोर माइनस वन जीरो यहाँ पर मार्किंग डालने की क्वेश्चन के साथ क्या हुआ, वन से लेकर फिफ्टी तक हर क्वेश्चन के लिए। टाइम कितना लगा अप्रोक्सीमेटली, मतलब ऐसा तो किसी को याद नहीं होता, पर ज्यादा टाइम लगा, कम टाइम लगा, बहुत ही कम टाइम लगा, या छोड़ दिया, या फिर कोई क्वेश्चन ऐसा है जिसको आपने अटेम्प्ट बहुत टाइम दिया लेकिन फिर छोड़ दिया, तो इस तरह के सारे आपको टाइम पता चलेंगे। फिर आपको दिखेगा अरे इस क्वेश्चन में तो पांच मिनट दिया और इसने मेरे को माइनस वन दे गया, इस क्वेश्चन में तो मैंने इतना टाइम दिया और ये वाले क्वेश्चन ऐसे दे गया। तो ये एनालिसिस जब आपको दिखेगा आपको बहुत फायदा होगा। इसके बाद देखिए आपके रीजन क्या है, तो एरर जैसा अपन ने पढ़ी थी, कॉन्सेप्चुअल एरर है, सिली मिस्टेक है, गेस वर्क है, तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि ये इसका कॉन्सेप्ट था, मैंने ये सोचा था, ठीक है। या फिर आप लिख सकते हैं ये कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट के बारे में मुझे पढ़ना है, जो भी है, तो उस क्वेश्चन के बारे में आप अच्छा सोच समझ के यहाँ पर कुछ एक अच्छी सी लाइन लिख सकते हैं, बड़ी लाइन। क्लियर है? इसके बाद आप बोलेंगे भैया क्या आप इसका मतलब जैसे हमने वीडियो मेथड है हमारी, हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारे पास वीडियो मेथड है, विजुअलाइजेशन आइडेंटिफिकेशन, तो ये हर क्वेश्चन में आदमी से हो जाता है। Determination and determination of topic, estimation of formula and ऑपरेशनल मतलब बेसिक मैथ्स। तो आपसे यहां पूछा जाएगा कि आप टॉपिक वगैरह डिटरमाइन कर पाए थे, क्या आप यहां पर फॉर्मूला वगैरह आइडेंटिफाई कर पाए थे, तो टिक टिक मारना है, नहीं कर पा रहे थे तो क्रॉस क्रॉस मारना है। आखिरी में कैलकुलेशन मिस्टेक क्या आपसे हुई, अगर कोई हुई तो, और व्हाट यू फाउंड डिफिकल्ट, मतलब ऐसी कौन सी चीज है कि भैया जो आपको डिफिकल्ट लगा, है ना, ऐसी कोई ना कोई चीज होगी जो आपको डिफिकल्ट लगी होगी। जैसे आपको टेन की पावर टेन वाला multiplication ten to the power minus twelve, ये वाले में आपसे गलती हो गई, तो वो यहाँ लिख लो, तो आपको पता चलेगा ये मेरा कमजोर है, इसकी मुझे प्रैक्टिस करके जानी है। तो यहां पर वो चीज भी आपकी लिख गई, और आपके बेटा फिजिक्स के लिए तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बायो और केमिस्ट्री के लिए तो आप ऐसे ऐसे एकदम तेजी से सॉल्व कर सकते हो, लेकिन जहां भी कैलकुलेशन वाला पार्ट है वहां के लिए ये वाली चीज बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इसके अलावा इस सब चीजों से फायदा क्या होगा, इस चीजों से फायदा ये होगा कि भैया आप हर चीज को अपनी मिस्टेक को डॉक्यूमेंट कर पाओगे, आपके पास अपनी सारी गलतियां, जिस दिन आप ऐसे टेस्ट एनालिसिस देखोगे ना आखिरी दिन या किसी भी टेस्ट के पहले, सारी गलतियां एक जगह मिलने वाली हैं। इसके अलावा ऑर्गेनाइज आपका क्या होगा, पूरा सब्जेक्ट और टॉपिक ऑर्गेनाइज हो जाएगा, टॉपिक वाइज सब्जेक्ट वाइज हर चीज ऑर्गेनाइज आपको मिलेगी, हर गलती आपको तरीके से मिलेगी। और आप अगर रेगुलर रिव्यू करोगे तो आप अपनी गलतियों से सीख करके अपनी आगे आने वाली गलतियों को प्रिडिक्ट कर सकते हो और उन्हें हटा सकते हो। डेफिनेटली बेटा अगर ऐसा सब करने से आपके 20 नंबर भी बढ़ गए, every mark saved is every mark earned, simple सी बात है। जितने मार्क्स आप बचा सको जाने से उतने ही मार्क्स आपको ज्यादा मिल जाएंगे, उतने ज्यादा आपका स्कोर बढ़ता चला जाएगा। तो ऐसा होता है कि आपको 30 सवाल आ रहे हैं लेकिन वो 24 आ रहे हैं, तो वहां छह तीस सवाल आ रहे हैं और आप 24 सही कर रहे हैं, तो 6 सवाल को आप बचा सकते हैं, उसकी कोशिश करिए, वही आपका बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट है। क्लियर है? और ये सब करने के चक्कर में आपको और ज्यादा क्वेश्चंस भी आना शुरू हो जाएंगे। This is going to help you a lot बेटा, इमेंसली इमेंसली ये आपको बहुत ज्यादा मदद करने वाला है। इसके बाद क्या करेगा भैया, आपको स्ट्रेटेजी भी बहुत अच्छी मिल जाएगी इस सब चीज से, कैसे कि आप है ना एनालाइज कर सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट आपका पैटर्न समझ सकते हैं, कहां ज्यादा तेज होगा कहां धीरे होगा, कौन से क्वेश्चन को पहले एक बार में सॉल्व कर दूं, इस तरह के क्वेश्चन को दूसरे बार में सॉल्व कर दूं, अपने ही स्टाइल से आप ये सब चीज को एनालाइज कर सकते हो जब आप बहुत ज्यादा टेस्ट एनालाइसिस कर लोगे। एक दो टेस्ट में नहीं आएगा, काफी एनालिसिस करने के बाद आप एनालाइज कर पाओगे कि इस क्वेश्चन को छोड़ना है, इस क्वेश्चन को करना है, ठीक है, ये यहीं से आएगा। इसके बाद आप बोलेंगे भैया गेसिंग इशू कि भैया आपका कर सकते हो कि भैया जो आपका बहुत ज्यादा दिक्कत है <laughs> कि तुक्का मारने वाली जो चीज हो गई या फिर कुछ भी इस तरह के है ना आपके इशू हो गए, वो सब चीज को आप रिफ्लेक्ट कर सकते हो। कहां मिलेगा आपको ये वाला पूरा की पूरा पीडीएफ एनालिसिस करने के लिए? इस वाले टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का नाम anupam upadhayay ऑफिशियल है। क्लियर है भैया सभी लोग बहुत अच्छे से क्लियर? तो इस पूरे के पूरे सेशन का हमारा कंक्लूजन क्या निकल करके आता है? इस पूरे के पूरे सेशन का कंक्लूजन निकल करके आता है कि आपको कंसिस्टेंसी ये चीज से करना होगा, अगर नहीं करोगे नुकसान होगा, रेगुलर एनालिसिस करते रहना होगा। इसके बाद क्या करना है, रियलिस्टिक गोल लेना है। एक बार में आप नहीं सोचोगे कि एनालिसिस करके मैं अगले बार 50 क्वेश्चन ही कर दूंगा। अगर आपके 30 हो रहे हैं तो 32 का टारगेट रखो, फिर 35 का टारगेट रखो, धीरे धीरे ऊपर जाओ। क्लियर है? पर कंसिस्टेंसी रखना पड़ेगी, एनालिसिस में वक्त देना पड़ेगा। आखिरी में आप 5 मिनट में पूरा की पूरा एनालिसिस पढ़ सकते हैं टेस्ट का, हाँ ये टेस्ट में ये गलती हुई थी, ये हुआ था, अच्छा हाँ ऐसे इंप्रूव करना है। Okay everyone super duper sorted. और अगर आप चाहते हैं कि भैया हमारे साथ जुड़ करके पढ़ाई भी करना है, हमारे ही टेस्ट सीरीज देना है, तो it's a very good thing कि आप 50% ऑफ का अवेल ले सकते हैं। अदरवाइज बेटा आप लोग यूट्यूब पे तो क्लासेस चल ही रही हैं। क्लियर? 50% ऑफ है, नवंबर 15 तक ऑफर एक्सटेंड हो चुका है। अब इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि नहीं यार हमें तो एकदम तेजी से क्लासेस लेनी है, बहुत बढ़िया, एकदम तेजी से फास्ट ट्रैक हमारा 2025 तक का कोर्स कंप्लीट हो जाए तो that is also available. ANUP code use करिए, क्लास आज से शुरू हो रही है, अभी बस जा ही रहा हूं मैं क्लास लेने। इसके बाद बेटा अगर आप देखेंगे तो नाइन ट्रिपल नाइन में ढाई साल का कोर्स मिल रहा है। अगर कोई 2027 टारगेट कर रहा है, टेंथ में है इस वक्त, वो प्राणी फायदा उठाना चाहता है तो बेटा ढाई साल का कोर्स नाइन ट्रिपल नाइन में मिल रहा है। ANUP code use करिए और आप बेटा इन मतलब आपका छोटा भाई, कोई भी आपका रिश्तेदार या आप खुद अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो डेफिनेटली बेटा you can immensely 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 take the benefit of this particular thing. ठीक है, बहुत ज्यादा आपको इमेंस बेनिफिट इस चीज से होगा। Yes guys, ANUP code use करिए ताकि आप हमारी गाइडेंस में, मतलब मेरी गाइडेंस में आ सके, जहां पर मेरे मेंटर्स आपको गाइड भी कर सकेंगे। Thank you so much guys, चलिए सी यू, टाटा, बाय बाय।